कि तो कि आज की क्लास में हम आपके साथ बातषीद करने जाए रही है है act दिस्म reindeer फर्मेटिंग का सकेंद पर वक्म ठीं ठीड़ के टोलत तीन USA है इक पारट अभी आपके साथ डिसकश के रहा हो एक और पार्ट होगा advanced conditional formatting जो हम आपको फॉर्मली क्लास के बाद बताएं कि इसमें बहुत सारे फॉर्मली का इस्तिमाल है इसलिए फॉर्मली क्लास के बाद उचीजिए हम आपको समझाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक डेटा हमने भी जिस्ट ओपन किया इस डेटा पर चलते हैं और इस डेटा भी हमारे पास डेटा है हमने लास्ट लास में आपके साथ डिसकस किया था हायलाइट सेल्स डाप बाटन वूफ डेटा बार इसके बार इसके अंदर कुछ चीजे है जीसे के एक हाईलाइट जी उसमें देखे थे कुछ चीजिस मिसिंग आपको दिखेगा क्या मिसिंग तो यहां पर आप देखिए लुफ यह जो आपको आपको देखेगा बस आपको अपना सेलेक्ट करना है यहां आपना वैलू देनी है और यहां जाके फॉर्मिटिंग अप्लाई कर देना है इस तरह से इसका इस्तमालब करते हैं यहां जैसे हम टेक्स में देखें तो यहां रिंटेर्णिंग है नौट करते हैं विगें भीत है जैसी यहां देखिए मैं चाहता हूं कि जो प्रॉड है ठीक है तो उस केस में हम इसको सेलेक्ट करते हैं कंडीस्टन फॉर्मेटिंग में आते हैं और मोर रूस या नियू रूस में जाते हैं और यहां हम हम टक्स को सेलेक्ट करते हैं सेटेस्ट और यहां बिन 2फян कर देते हैं और यहां से अपना साम्मेट लेते जो हमारा कॉमेटिंग अपको रिक्वाइर आए उस मैं ंंद लीजिए किजिए और यहां को किए आपके सामने दिखेगा आगे इसमें और भी चीज़े हैं जैसे कि एरर हम एक सेल पे देटा आते हैं अब कई बाहन लोग जहें फॉर्म्ला लगाता है उल्च एक सरुप मैं हो करना tool आपकि करना लेकि के इसलों पादए यसको फॉर्मला आयर llevar देटा करें तब तो इसके पे लिए इत् decides दा लेकिन पहले इस एर्र का formula नहीं था उसके उस समय हम यूज करते थे एक बहुती मुझेदा condition formatting में हम जाते थे more rules या new rules में और यहां हम select करते थे और और error में हम font पे जाते थे और font में इसकी background color white है तो font color जो है हम इसकी white कर लेते है background white, font white फिल कर देते हैं चाहिए सी बाद है ना कि background white होगा तो दिखेगा ने क्या एक है ठीक है सर जी समझ गया इसमें बैक्ड्राउंड वाइट है इसमें background और font दोनों वाइट करना है जी हां तुनों वाइट हम लोग हुआइट पर वाइट मार्कर से लिखेंगे तो दिखेगा कि नहीं दिखेगा ना सर नहीं दिखेगा ना सर नहीं दिखेगा से कि कि अब आगे भरतें इसमें तो यहां पे अभी तक जो हमने apply किया icon की बात टले हमने इस्तमाल टिया का यूज आप लोग करते हैं हम लोग करते है आइकन का यूज जस्टिविजलाइज करने के लिए कि हां कौन बढ़ा है कोन चोटा मैं आपको दिखाता हूं तो हम लोग क्या करते हैं कि डेटा वार यूज करते हैं डेटा बात में बताता है कि क्या पोजीशन से पार में उसके बाद कलर स्केल हमारा आता है कलर स्केल भी सी चीज़ को पताता है कि यह मैसे के लिए लोग पीडिकन के लिए ओपने जीद कर सकते हैं कैसे इसके लिंग चोटा सा एक्जाम को दे रहे हैं मालीजे कि हमारे आफिस के अंदर में एक इंटर्नल टेस्ट हुआ है और टेस्ट के स्कूर आये है अब मुझे क्या करना है जो टेस्ट के स्कूर यहां आये है इसके ऊपर तीन कैटेगरीज है जो गेटर दैन सिक्स्टी नंबर आया है वो पास है पुट्टी टू सिक्ष्टी वाले को हम लोग री टेस्ट देंगे और लेश तैन फोटी हमारा होगा फेल है अब बोलेंसर इसके लिए तो हम जेनरली इप लगाते हैं आइकन से ही कर सकते हैं जाते हैं और हम यहां इस वाले में आइकनों सेलेक्ट करते हैं जो टिक कर निशान है इट मींज वो पास है एक्स्प्रेशन मार्क है मसलब क्यों प्राब्लम है कि हमारी इस कंडीशन इसमें फिट थो रही है क्या कुछ चीजी इतिफाक से मैच कर रही है लेकिन हमारे हमारा कंडीशन से लिया हुआ है तो आप जाहिएगा मैंट किसी भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग को एक करने के लिए मोडिफाई करने के लिए हमें जा अब फिर मैनेज़्स में आते हैं और यहां यह आपको तिक रहा हुआ इसमें आइकन से पर डबल क्लिक करते हैं डबल क्लिक करने के सब्सक्राइब आप देखिए आपके सामने दिख रहा है करेंगे तो यह आपको इस तरह का अडिशनल फॉर्मेटिंग में अडिशन करने के लिए हम मैनेज़्स पर इसमें डबल क्लिक करेंगे तो यह आपको इस तरह का अडिट एडिट रूल्स अच्छा करेंगे पर्सेंट यहां तो नमबर है सबसे परसेंट को नमबर की कि आ कीज़ें परसेंट को नमबर ठीक है इसके बार यहां अपना कंडिशन डा लिए कि यहां ग्रेटर दें और गेटर दें 60 और यहां आपका लेटर दें 40 यहां 40 260 है न तो यह यहां गेटर दन इकोल और 40 से नीचे पर प्रॉस आटिमेंटिक आजाएगा ओके कीजिए अब आपके अब सम्झाना है तो 3 2 1 हमने लिख दिया इसको सेलेक्ट किया केंडिशनल फर्मेटिंग पर यहां पर हमने आइकन सप्लाई करते हैं तो यहां आप कर सकते है manage rules double click और यहां कर दीजिए show icon only यह reverse कर सकते है अगरत कर लिया आपने तो आप उसको reverse कर सकते है ठीक है J अब कई लोग बोलते हैं कि मुझे आइकन जो है मतलब कि कई बार लोग बोलते हैं आइकन मुझे सेम सीट पर नहीं लगाना है मतलल कि मुझे आइकन जो भी लगाना है इसको उससे किया मैंने किया सो आइकनओ ले रिवार्स तब विउच करेंगे जब लगादिया तो रिवर्स करें कि स्टू reap अच्छा आइकन अडिवे पर इस पर देटा है राइट प्रब्लम यह है कि हम आइकन जो है यहां पर इस को करना चाहता है हम चाहते हैं कि इसके अगले रोमें यहां शो है बट आप जाहां तरहे एक किसी भी कंडिशन्स में आप जो है दूसरे सेल पर नहीं शो कर सकते हैं अच्छा ठीक है ठीक है मतलब आएगा तो वह सेम उस्पर ही आएगा सेम सेल पर ही आएगा हाँ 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 ठीक है और गया जी तो क्या करें तो हम यहां बें तरीका अपनाते हैं अब एक पुल करके अपने डेटा को लिंक कर लेते हैं इसके उपर आइकन अप्लाई करना है या बार अप्लाई करना है कुछ भी करना कर लिए और फिर हम मैनेज डूल में जाते हैं इस पर डबल क्लिक करते हैं और डबल ट्रिक करने के बाद यहां तक्रा होगा so var only आप्लाइग and then डेटर निरी दिक रहा ना इसको पर दाच लाएग इसके अंदर ग्रिंग किया है इसको विश्यों सरकते है जुगार छी कहार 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 अब इसमें आगे बढ़ते हैं अब आगे बात हम करते हैं कैलकुलेशन की अब चाहते हैं अब आगे खुद का यहां पर लगाना मैं से अब आपके अब यहां प्रीफाइन था ना कि यह लेकिन मैं चाहता हुआ है यहां यह हमारा इमाउंट है और यह अब प्रॉफिट है हम चाहते हैं कि जो देखना चाहते हैं कि कौन से से मेरा प्रॉफिट नहीं को से 30000 से उपर है ना मुझे उसको पूरा रो हाइलाइट है पूराव है मेरे पास कैल्कुलेंट इंग नहीं है ना डू प्रॉब्लम है एक तो मैं पास टेंपक लेट पिल नहीं और मुझे सब्सकूर्ण को कैलकुलेट ही नहीं करना है ठीक है ठीक है फिल को प्रेट नहीं करना है दूसरा मुझे अभी तहीं हमने जहां पर कंडीशन जिस से कंडीशन लिया है हम उसी सेल में क्या किये थे लगाया थे क्या बोलते हैं कंडीशन और लगाया थे और अब मैं चाहता हूं कि कंडीशन और कलर डिफरेंट डिफरेंट चनल में फूरा रो करना है तो जब भी वह फार्मुले की बात करें तो यह चीजाद रखेगा सिर्फ सिंगल सेल सेल सबसे पहले तो calculate करना है हमें तो इसको हमने लिया multiply by profit और इसमें क्या है आप देख पा रहे हैं कि हमारा fix है इन दुनों के लिए प्राइकेट में multiply अई इसरी मुल्टिप्लाइब कर चुका हूँ ग्रेटर थीज़ा है इसे आपको यहां सब्सक्राइब कि कर देख है कि कि और कि और कि और कि यहां और कि और फिर हां हम फॉर्मेटिंग में जाते हैं और अपना फॉर्मेट चूछ करने थे हैं ओके आपने 3000 रटा दिया हां तो इसमें सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो यह 3000 करके भी कंडिशन लगा सकते हैं अब जैसे माल लीचे मेरे पास एकाउंट नंबर मैं चाहता हूं कि कोई भी पर्सन इसमें अब टेक्स इंटीने करें अब आठ डिशी के पर एकाउंट नंबर होता है तो कुछ लोग करते इस बी आई और इस तरह से लिग देते हैं हम नहीं चाहते हैं तो सेल में नंबर है या टेक्स है पता चलता है इस टेक्स्ट फॉर्मुला इसको सेलेक्ट करेंगे एक सिंगल सेल पर करेंगे किस पर करेंगे सिंगल सेल्ट तो यहां हम जाते हैं नियूरूज यूज फॉर्मूला और फॉर्मूला पर पेस्ट करें अब यहां इक्वल टू टू लगाने की ज़ुरत नहीं प्रक्रमूली का रिजल पाइड पडिपॉल टू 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 लूहीं है दिखे हैं और format गया है select किया आपने पर्मेटिंग को then okay then okay और format painter से हम नीशी के तरफ paint दिख रहा है highlight हो गया number highlight दिखे है ठीक है जी ए खिलिए है है हाज जी अब इसमें और भी बहुत सब्सक्राइब किया सकती है लेकि बताया कि हम नहीं पर आया तो फिलहाल हम यहीं पर रुखते हैं उसके बाद हम बात करें लेकिन आप लोगों के लिए कि एक research है जो कि हम देंगे जैसे कि मैं आपको याद है कि मैंने डुब्लिकेट के बारें बताया था राइट अगर मालीजी एक ही सेल में मोर दिर वन टाइम में लिखता हूं तो लिखता हूं तो हाइलाइट हो जाता है इसके लिए मैं दुब्लिकेट सेलेक्ट किया और प अगर वन लिखा है तू दिखा है फिर यहां वान आगया फिर नीचे टू आगया तो यह दोनों हाइलाइट हो जाए लेकि एक ना हो क्यों कि फॉस्ट आइंड इसको एक बार आपको देखता है और इसको रिसर्च करके मुझे वेखिए त्रीक है त्रीक है त्रीक है त्रीक है तो आज की रिए तना ही और मिलते हैं अली कला